आज हम बात करेंगे जो स्किन डिजीज़ में जो बहुत प्रचलित है, बहुत कॉमन वर्ड जो उसको बोलते हैं एक्जिमा, जो हिंदी में उस, उसको बोलते हैं खरजवा। नमस्कार, मैं doctor Jagdish Sakhiya, chief dermatologist of Sakhiya skin clinic. ये एक्जिमा क्या है, कितने टाइप को एक्जिमा है, उसको होने का कारण क्या है और उसकी treatment क्या है और आप घर पे क्या कर सके कि एक्जिमा कंट्रोल में रहे और ये चला जाए। तो एक्जिमा उस जो खरजवा जो बोलते हैं, ऐसे नाम ही समझ में आता है, नाम ही बताया कि ये dry स्किन होना। तो dry lichenified means thick skin, dry skin जो बन जाते हैं उसको एक्जिमा बोलते हैं। उसका जो मेजोरिटी जो रीज़न होता है वो जेनेटिक होता है, क्योंकि कोई भी फैमिली हिस्ट्री में दूसरा ऑटोइम्यून डिजीज लाइक अस्थमा होता है, थायराइड जो होता है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस जो होता है, तो वो ऑटोइम्यून डिजीज जब प्रेजेंस रहता है, जिसको नाक में बहुत छींक आना, उसको एलर्जिक राइनाइटिस बोलते हैं, एक ब्रोंकियल अस्थमा बोलते हैं कि जो एलर्जिक अस्थमा होता है। तो कोई भी ऑटो इम्यून डिसीज होता है कि जो उसको बॉडी में इम्यून सेल जो बनता है, इम्यूनिटी जो बनाता है, जो एंटीबॉडी बनता है, तो स्किन के अंदर जो ऑयल ग्लैंड है उसको साफ़ कर देता है, तो ये एक्जिमा बनता है। जो ऑयल प्रोड्यूसिंग ग्लैंड होती है, वाटर कम होना, ये डिहाइड्रेट स्किन होना, ये कॉमन चीज़ है। एक्जिमा भी दस बारह प्रकार का डिफरेंट अलग अलग आता है। इसमें मोटे मोटे प्रकार का हम डिस्कशन करेंगे, बाकी तो थियोरेटिकल एस्पेक्ट ज़्यादा है। तो जो कॉमनेस्ट जो नाइन्टी परसेंट जो एक्जिमा है, इसमें दो type, wet eczema and dry eczema. Wet eczema होता है, इसमें से पानी छूटता है, जो मेजोरिटी लेडीज़ में उसको पोम्फोलिक्स बोलते हैं कि जो डिटर्जेंट का काम करती है, जो साबुन सोडा जो पानी में, ये हाउस होल्ड डर्मेटाइटिस भी बोलते हैं। और कोई कोई ऑक्यूपेशन में कोई सीमेंट का काम करता है, कोई टेक्सटाइल में केमिकल्स में काम करते हैं, कोई पेट्रोलियम इंडस्ट्री में काम करते हैं, डीजल पेट्रोल में, तो ये जो बन, इसको पोम्फोलिक्स बोलते हैं और उसको सादी भाषा में बोलते हैं कि वेट एक्जिमा, इसमें पानी छूटता है। ड्राई एक्जिमा में पानी नहीं छूटता है, इसमें एकदम ईचिंग पुष्कल आती है, स्किन फ्लेकी बनती है, जो बोलते हैं लस्टरलेस स्किन होती है, कोई बेजान स्किन बन जाती है, जो एनिमल में कैसे स्किन हाथी में बनती है, बफेलो, ऐसी स्किन थिक बन जाती है। और दूसरा जो क्लासिफिकेशन है, एक इंटरनल एक्जिमा, एक एक्सटर्नल एक्जिमा। इंटरनल मीन्स बोला कि उसको ऑटोइम्यून डिजीज इंटरनल सिस्टम से जुड़ा हुआ है, एक से बाहर से होता है कि वही बाहर जिससे जो जगह पे कांटेक्ट आता है वही होता है। मानो कि किसी को क्लॉथ की एलर्जी है, कोई मानो कि नाइलॉन जो कृत्रिम जो रसायन से जो बनते हैं उसकी एलर्जी होती है, कोई स्प्रे लगाता है तो उसको ये एलर्जी, एलर्जिक डर्मेटाइटिस बोलते हैं। एक इरिटेंट डर्मेटाइटिस होता है, एक contact allergic dermatitis. Irritant dermatitis spontaneous होता है, मानो कि आपने स्प्रे लगाया तो वो थोड़े समय में वहाँ blisters बन गया, सीरस बन गया, अर्टिकेरिया जैसा बन गया, तो उसको irritant dermatitis. Contact allergic dermatitis जो होता है वो क्यूमुलेटिव धीरे धीरे बनता है। कोई बोले लेडीज सालों से कपड़े धोती है तो उसको धीरे धीरे होता है, ओवरनाइट नहीं होता है। मानो कि बॉडी में जो ऑयल ग्लैंड का जो ऑयल का जो रिजर्व स्टॉक होता है जब तक वो डिप्लीट नहीं होता है, रूटीन क्या होता है कि हमने आठ घंटा काम किया, फिर रात को आठ घंटा रेस्ट किया तो ये रिप्लेस हो जाता है, बन जाता है। परंतु धीरे धीरे एज के साथ जो वो रिप्लेस करने की कैपेसिटी कम हो जाती है और हमने काम तो सेम चालू रखा, तो पूरे दिन में जो मॉइस्चर वो जो वाटर वो यूटिलाइज हो जाता है। फिर ओवरनाइट आठ घंटे में जो नींद के साथ जो रिपेयर होना है वो नहीं होता है। फिर दूसरे दिन हमने वापस काम चालू कर दिया तो ऑलरेडी ये धीरे धीरे स्टॉक कम हो जाए, फिर वो eczema के स्वरूप में, वो एलर्जी के स्वरूप में ये प्रकट होता है। इसके अलावा और भी जेनेटिक है, एनवायरनमेंट फैक्टर है। कोई कोई जगह पे ऐसा होता है एनवायरनमेंट, हमारे गुजरात में देखो वापी, अंकलेश्वर जो इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है, तो वहाँ ये एनवायरनमेंट चेंजेस से भी होता है, स्ट्रेस से होता है, इन्फेक्शन के वजह से भी ये डर्मेटाइटिस बोलते हैं, हार्मोनल चेंजेस से बनता है, फूड एलर्जी कोई खाने पीने से भी eczema बनता है, ऑलरेडी बोलते हैं क्लॉथ एलर्जी बोलता है, ड्रग इंड्यूस कोई दवाई की वजह से भी eczema बन सकता है, और कोई personal hygiene, poor personal hygiene होता है तो भी बनता है। काफ़ी eczema का प्रकार होता है, इसमें एस्टेटिक eczema बोलते हैं, सीबोरिक डर्मेटाइटिस बोलते हैं, कॉन्टेक्ट एलर्जी डर्मेटाइटिस बोलते हैं, फोटो डर्मेटाइटिस बोलते हैं कि अल्ट्रावायलेट यूवी की मदद से जो एक्सपोज पार्ट में होता है तो ये होता है। क्वेश्चन ये आता है कि इसका डायग्नोसिस कैसे करते हैं। डायग्नोसिस वैसे हिस्ट्री होती है वो सेल्फ स्पीकिंग बोलते हैं, हिस्ट्री से पता चलता है इसको क्यों हुआ। इसका एक टेस्ट भी आता है, उसको बोलते हैं पैच टेस्ट। तो डिफरेंट टाइप का जो पैच टेस्ट में ऑलरेडी वो प्री फिल अंदर केमिकल आता है, आपको यहाँ लगाना है और फिर ट्वेंटी फोर आवर्स उसको ऑब्जर्व करना है। अगर वहाँ कोई चेंजेस रेडनेस कुछ आया तो समझ के आया कि उससे एलर्जी है। तो ये पैच टेस्ट से भी आप कॉमन एलर्जन है उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं और किससे एलर्जी वो समझ में आ जाता है। इसके अलावा ब्लड टेस्ट भी आता है, इससे फूड एलर्जी टेस्ट भी आता है, कौन से फूड से एलर्जी होती है वो भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, कौन सी दवाई की वजह से जो उसको एलर्जी eczema बनता है वो भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सीबोरिक डर्मेटाइटिस जो बाल होता है ना, किसी को स्काल्प में eczema बनता है, किसी को जो बियर्ड एरिया में, मोस्टिक में या आईब्रो में बनता है, आई अंडर आर्म में बनता है, तो वो eczema भी बाल के साथ ऑयल ग्लैंड के साथ जुड़ जाता है, तो उसको बोलते हैं सीबोरिक डर्मेटाइटिस। सबसे नोटोरियस वो है। एक जनरलाइज पूरे body 90% body area cover करता है, उसको बोलते हैं एरिथ्रोडर्मा। तो जो eczema जो होता है उसमें पार्थेरियम डर्मेटाइटिस, जो गांव में जो गेहूँ के जो रचकण होते हैं ना गांव में, मेजोरिटी ये गांव में होता है, तो ये पहले खुले बाग में होता है, धीरे धीरे जनरलाइज पूरे बदन पे चला जाता है। इसके अलावा जो eczema का प्रकार जो बोलते हैं ना सेनाइल eczema, बूढ़े लोगों को में eczema क्यों बनता है, एज के साथ वो वैसे ऑयल ग्लैंड डिप्लीट कम होती है पर किसी को थोड़ा फास्ट होता है, तो कोई डायलिसिस वाले, कोई डायबिटीज़ होता है, कोई दूसरा भी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर होता है, तो इसमें भी eczema का चांस होता है। और ये लोगों को स्किन देखो पूरे दिन खुजली करते रहते हैं, तो उसको बोलते हैं एस्टोटिक eczema और सेनाइल eczema बोलते हैं। इसके अलावा eczema में एक एनवायरमेंटल फैक्टर भी बहुत है।
कोई लोग ऐसा बोलते हैं कि मैं वो सिटी में जाता हूँ तो वहाँ eczema हो जाता है, जैसे मैं गांव में आता हूँ तो मुझे ठीक हो जाता है। तो वो जो एनवायरनमेंट में रहता है वो एनवायरनमेंट में होता है, वो एनवायरनमेंट से बाहर निकल गया तो ये ठीक हो जाता है। परंतु eczema शुरू में ऑलवेज थोड़ा treatment से मिट जाता है, परंतु जैसे आप छोड़ दो तो वापस होता है। क्योंकि हम जैसे याद रखते हैं ना वैसे हमारी स्किन भी याद रखते हैं, स्किन में मेमोरी सेल बन जाता है। जब भी आप eczema की treatment करो तो ओवर treatment ग्रांटेड है, अंडर treatment मीन्स थोड़ा कम करके treatment छोड़ दिया तो वापस हो जाएगा। इसीलिए मानो कि आपको eczema पाँच साल से है, आपने treatment किया छः महीने में ठीक हो गया, आपने treatment बंद कर दिया तो दो तीन महीने में वापस आती है। ये कॉमन कंडीशन हर एक eczema वाला पेशेंट बोलते हैं मैंने ये डॉक्टर की दवाई दिया दो महीना तीन महीना ठीक रहा फिर वापस हो गया। परंतु इसमें क्या बाकी की treatment इतनी इंपॉर्टेंट है, एक ठीक होना और एक वापस न होना दोनों डिफरेंट चीज़ है। तो ये चीज़ करने में जो भी दवाई से ठीक हो वही दवा ये मेंटेनेंस में इसमें हफ्ते में दो बार ऐसा दो से तीन साल रखने का, तभी बॉडी में से मेमोरी सेल जाएगी। स्किन याद रखती है किससे आपको eczema हो, वैसे ही आप उस कांटेक्ट में आए तो ये वापस स्टिमुलेट होता है। काफ़ी हमने देखा कि जो सीमेंट में काम करते हैं जो कारीगर, तो उसने eczema हो गया, फिर उसने सीमेंट का काम छोड़ दिया, परंतु कोई भी ऐसी जगह से निकलते हैं जहाँ सीमेंट का काम हो रहा है तो उसको तुरंत समझ में आया कि मुझे इचिंग चालू हो गई है। वैसे काफ़ी डॉक्टर को स्पिरिट की एलर्जी होती है, स्पिरिट में अल्कोहल, जैसे अल्कोहल शॉप इवन कंपाउंडर ने भी खोला तो उसको डॉक्टर को खुजली चालू हो जाती है, ऐसा काफ़ी देखा है। ज्वेलरी में, डायमंड में जो एसीटोन यूज़ करते हैं तो हमने काफ़ी एसीटोन की एलर्जी भी देखी है। ग्लूइंग जो फेविकॉल जो होता है ना कि जिसमें एडेटिव मटेरियल होता है उसकी भी एलर्जी हमने देखी है। जरी की एलर्जी भी देखी है। केमिकल्स जो जरी में जो आता है बहुत हैवी केमिकल्स होता है। मीन्स अभी इंडस्ट्रियल वर्क इतना बढ़ गया है तो ये केमिकल प्रोडक्ट जो होता है ये अभी हिस्सा हो गया है, तो इसके साथ ये एलर्जी का प्रमाण भी बढ़ रहा है, eczema भी बढ़ रहा है। तो जेनेटिक मीन्स एक एक्सोजेनियस एक अंदर से बनता है, एक एंडोजीनियस एक बाहर का कोस होता है। बाहर का कोस तो जिससे होता है अगर इससे दूर हो जाओ तो ठीक हो जाए, परंतु जो अंदर एंडोजीनियस जो अंदर से ब्लड से एंटीबॉडी बनता है वो आपको बहुत परेशान करता है, वो जेनेटिक होता है। तो इसके लिए आपको लॉन्ग टर्म मेडिसिन की ज़रूरत है। तो होम बेस क्या कर सकते हैं, होम बेस में आपको स्किन ड्राई नहीं रहना चाहिए, खास ध्यान रखना। मॉइस्चराइजिंग आपको ये एक हैबिट डाल देना। तीन चीज़ आपको ध्यान रखने का, स्किन ड्राई नहीं रहना चाहिए, पानी बहुत पीना, आठ से बारह ग्लास मिनिमम आपको जाना चाहिए स्किन में। तीसरा जो पार्ट है कि जो आपको जो प्रिजर्वेटिव खाना हो सके छोड़ देने का। ज़्यादातर जो, जो चाइनीज़ प्रोडक्ट जो आती है, जो पिज़्ज़ा विज़ा, इसमें प्रिजर्वेटिव बहुत होती है। फास्ट फूड जितना भी आता है, आप घर का फ्रेश गर्म कुछ भी खा सकते हो, फ्रेश ताज़ा खा सकते हो, पर प्रिजर्वेटिव वाला लॉन्ग टर्म वाला, और आपको सॉफ्ट ड्रिंक हो सके अवॉइड करना, क्योंकि सॉफ्ट ड्रिंक में भी प्रिजर्वेटिव आता है। सॉस होता है, अचार होता है, वो eczema वाले को ज़्यादा नहीं खाने का। eczema वाले को सॉल्ट भी ज़्यादा नहीं खाने का, हो सके फिक्का खाना, और सिंधु मिठू जो बोलते हैं कि जिसमें कम सोडियम आता है वो खाना। और उसको हो सके कॉटन का कपड़ा पहनना, ज़्यादातर सिंथेटिक कपड़ा, वो टाइट फिटिंग कपड़ा थोड़ा अवॉइड करने का, क्योंकि ये कभी फ्रिक्शन डर्मेटाइटिस भी हो सकता है। ओबेसिटी वाले को थोड़ा वेट कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ओबेसिटी का जो परस्पायरेशन जो होता है ना, इससे क्या एक्जिमा वर्स हो सकता है, क्योंकि परस्पायरेशन जो हमारा पसीना होता है इसमें सॉल्ट ज़्यादा होता है, तो ऑलरेडी एक्जिमा वाली कंडीशन में ये बढ़ाता है। एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जितना आप एक्सरसाइज करोगे ब्लड फ्लो, ब्लड घूमेगा, तो आपकी जो भी जो बोलते हैं स्किन में जो इम्प्योरिटी है तो ये ब्लड उसको क्लीन करेगा। अदरवाइज क्या एक्यूमुलेट होता है, इकट्ठा होता रहेगा और फिर वो डैमेज करेगा। और एक्जिमा जब लंबे समय बॉडी में फैल जाता है, फिर ये दूसरा इन्फेक्शन, वायरल, बैक्टीरियल, फंगल बार बार होता रहता है। तो ये फिर क्या स्किन फिर बीमारी बीमारी लगता है, एक पार्ट ठीक किया दूसरा पार्ट खड़ा होगा। इसीलिए एक्जिमा का ड्राई स्किन नहीं होना चाहिए। खाने में हेल्दी डाइट, आपको बैलेंस डाइट लेना बहुत ज़रूरी है। विटामिन्स जो भरपूर लेना चाहिए ताकि आपकी बॉडी की इम्यूनिटी ठीक रहे। और कॉस्मेटिक भी आपको केयरफुल यूज़ करना, किसी को जो जिसको कलरलेस जो होता है, ऑर्डरलेस होता है, ऐसा कॉस्मेटिक यूज़ करने का, ज़्यादा कलर नहीं हो, ज़्यादा स्मेल नहीं होना चाहिए। इवन आपका जो सनस्क्रीन होता है इसमें भी स्मेल नहीं होना चाहिए, केमिकल सनस्क्रीन नहीं पर फिजिकल सनस्क्रीन यूज़ करने का। ये अब छोटा छोटा अगर चेंज करोगे तो जिसकी एक्जिमा की टेंडेंसी होती है वो ठीक होती है। और दूसरा कि जो केमिकल इंडस्ट्री में जो काम करे उसको मास्क पहनना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि काफ़ी इनहेलेंट में भी जाता है, तो भी आप इसको प्रिवेंट कर सकते हो। और लास्ट जो पार्ट होता है डी-स्ट्रेस, आपके योगा इसमें बहुत काम करता है। योगा से क्या कि आपका जो स्किन का जो प्यूरिफिकेशन होता है, और कभी-कभी कोई आयुर्वेदिक अगर डॉक्टर पंचकर्म बोलते हैं तो पंचकर्म से क्या होता है, स्किन प्योर होती है। हाँ, थोड़ा डिफिकल्ट है इसको फॉलोअप करना, कोई क्वालिफाई अगर आपको आयुर्वेदिक मिले तो ये कर सकते। इससे क्या आपका जो इंटेस्टाइन है, जो डाइजेशन रहता है, वो भी कभी-कभी इसमें गड़बड़ करता है, जो काम का चीज़ एब्जॉर्ब नहीं करता है और गड़बड़ वाला एब्जॉर्ब हो जाता है, तो इंटेस्टाइन भी इसमें काफ़ी रोल बजाता है। हमारा जो श्वास तंत्र होता है, रेस्पिरेशन भी इसमें काम करता है, हमारा डाइजेशन, लीवर से लेके सब कुछ जो ठीक होना चाहिए। ये सब दोनों गड़बड़ हुआ तो इसकी किडनी पे आती है, स्किन पे आती है, चेन रिएक्शन, एक की इफेक्ट दूसरे, दूसरे के तीसरे, ऐसा वो बन जाता है। इसीलिए फिट रहने का, स्किन का अच्छी तरह से ध्यान रखने का, खाने पीने का ध्यान रखना, तो मुझे नहीं लग रहा कि एक्जिमा में कोई आप सॉल्यूशन नहीं आ पाए। फिर भी ठीक नहीं हो तो फिर मेडिकल लाइन ऑफ ट्रीटमेंट में काफ़ी है। शुरू में एंटी हिस्टामिनिक बोलते हैं, और बहुत एक्जिमा बढ़ जाए तो इसमें शॉर्ट कोर्स ऑफ स्टीरॉयड, हफ्ते दस दिन के लिए स्टीरॉयड देके फिर इसको टेपर करके फिर बंद कर दें। इसके बाद इम्यूनोसप्रेसिव आते हैं, एजोथाइप्रिन आती है, साइक्लोफॉस्फामाइड आती है, साइक्लोस्पोरिन भी आती है, काफ़ी इम्यूनोसप्रेसिव है। इसके फिर भी कंट्रोल नहीं है तो अभी बायोलॉजिक इंजेक्शन जो है लेटेस्ट है, इसमें अलग अलग टाइप का बायोलॉजिक इंजेक्शन होता है और डिपेंड्स ऑन एक्जिमा कैसा होता है। इसमें सिर्फ वो अर्टिकेरिया जैसा बनता है तो इसमें ओमालिज्म करके इंजेक्शन आता है, और भी कहीं आता है, तो वो मेडिकल सब्जेक्ट हो गया। इसके लिए आपको क्वालिफाइड dermatologist मिलके फिर उसका सोल्यूशन आप ला सकते हैं। तो आशा रखता हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी। Thank you very much.